एक करोड़ आठ लाख रुपए का आपका एक साल भर में प्रॉफिट होगा। Please subscribe the channel and press the bell icon. आप इस इमेज में देख सकते हैं कि एक सफ़ेद कलर का पदार्थ निकल रहा है पेड़ से और ये आदमी काट करके उसे निकाल रहा है। ये कुछ और नहीं बल्कि ये एक Rubber का लिक्विड है जो कि प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ Rubber है। आप लोगों ने केरला और मेघालय में ऐसे हज़ारों Rubber के पेड़ देखे होंगे जहां पर इसी तरह से Rubber को निकाला जाता है। अगर सिर्फ इसी वाइट liquid rubber की बात करें तो फिर इसका मार्केट साइज़ इंडिया में तीस हज़ार करोड़ रुपए का है, यानी कि ये वाला Rubber इंडिया में तीस हज़ार करोड़ रुपए का बिजनेस करता है। जैसा कि हम और आप जानते हैं कि Rubber से बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनते हैं, तो ज़रा सोचिए उनका मार्केट वैल्यूएशन कितना ज़्यादा होगा। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि टायर्स में Rubber का यूज़ होता है, टी शर्ट्स में Rubber का यूज़ होता है, ग्लव्स में Rubber का यूज़ होता है, या फिर ये कह लीजिए कि दुनिया में जितनी भी सारी चीज़ें हैं जिनमें इलास्टिसिटी होता है वो सब के सब Rubber है। Tyre बनाने वाली कंपनी एमआरएफ यानी कि मद्रास Rubber फैक्ट्री साल भर में पाँच हज़ार करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट करती है। पेंसिल से लिखने के बाद हम लोग जिस इरेज़र से मिटाते हैं वो भी एक Rubber का ही प्रोडक्ट है और इस Rubber का प्रोडक्ट का बिजनेस इंडिया में 1.77 बिलियन डॉलर का है। पेंसिल इरेजर इंडस्ट्री में तीन मार्केट लीडर है। नंबर एक पर है नटराज, नंबर दो पर है कैमलिन और नंबर तीन पर है आईटीसी। आईटीसी यानी कि क्लासमेट के प्रोडक्ट्स। और एक फेमस Rubber का प्रोडक्ट है जो कि इस दुनिया में लगभग हर एक इंसान यूज़ करता है और वो है जूते और चप्पल। आप Rubber का बिजनेस कई तरह से कर सकते हैं। नंबर एक पर है आप किसानों से Rubber को ख़रीदिए और आगे ले जा कर के बेच दीजिए, या फिर आप उसका होलसेलर बन जाइए। अगर आप चाहे तो फिर एक छोटी मोटी जगह ले करके आप उसका फैक्ट्री भी डाल सकते हैं जिसमें आप किसानों से Rubber को ख़रीद करके उसमें थोड़ा सा प्रोसेसिंग करके आगे बेच सकते हैं। सीधी सी बात है, Rubber में भी प्रोसेसिंग होना है क्योंकि अलग-अलग चीज़ें बनाने के लिए अलग-अलग टाइप के Rubber की ज़रूरत होती है। Rubber का प्राइस बीस रुपये लीटर से लेकर के तीन सौ रुपये किलो तक जाता है। अब आप सोच रहे होंगे लीटर से किलो, जी हाँ, जब Rubber इनिशियल स्टेज में होता है तो फिर वो लिक्विड में होता है जिसका माप एक लीटर होता है और वो जब उसको प्रोसेस करते हैं तो फिर वो हार्ड बन जाता है, तो फिर वो किलो के हिसाब से बिकता है और वो तीन सौ रुपये किलो बिकता है। अगर आप दिन का एक टन भी बेच लेते हैं तो फिर भी आपका तीन लाख रुपये बन जाता है। आप अगर तीन लाख रुपए का माल बेच पाते हैं तो फिर उसमें आपका टेन परसेंट का प्रॉफिट होना चाहिए। अगर आपका टेन परसेंट का प्रॉफिट होता है तो फिर यानी कि तीन लाख का टेन परसेंट तीस हज़ार रुपये रोज़ का। तीस हज़ार रुपये अगर रोज़ का होता है तो फिर आपका महीने का कितना होगा? एक महीने में तीस दिन होते हैं, आपको हर रोज़ तीस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, तो एक महीने में कितना का प्रॉफिट हुआ आपका? नौ लाख रुपए। और एक साल में बारह महीने होते हैं तो नौ लाख इंटू बारह कितने होते हैं? वन ज़ीरो एट, यानी कि एक करोड़ आठ लाख रुपए का आपका एक साल भर में प्रॉफिट होगा।
चलिए, अगर आप तीन लाख रुपए का प्रोडक्ट बेचते हैं, उस पर आप दस परसेंट का प्रॉफिट नहीं मान सकते हैं तो मत मानिए। पाँच परसेंट का प्रॉफिट मान लेते हैं तो तीन लाख का पाँच परसेंट होता है पंद्रह हज़ार रुपये। एक महीने में तीस दिन होते हैं और आप हर रोज़ पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट कमा रहे थे। तीस दिन इंटू पंद्रह हज़ार, चार लाख पचास हज़ार रुपये होते हैं। एक साल में बारह महीने होते हैं और आप हर महीने चार लाख पचास हज़ार रुपये कमा रहे थे। चार लाख पचास हज़ार इंटू बारह, चौवन लाख रुपए होते हैं। एक साल में अगर आप चौवन लाख का प्रॉफिट कमाते हैं तो फिर ये पैसा कम नहीं होता है।